हम कंपटीशन के स्टूडेंट थे। वो लास्ट दिसंबर उन्नीस था। यूं तो पढ़ते थे कब कहाँ हो रही बर्फ बमबारी, ये हवाएं, वो सुनामी, मगर करंट अफेयर का वो प्रश्न, कोविड नाइन्टीन से ग्रसित पहला कौन सा शहर था? और इसी के साथ कदम बढ़ा चुके थे वर्ष दो हज़ार बीस में। यहाँ हर तरफ खुशियों की चहल थी और सर्दियों में शादियों की पहल थी। फिर अचानक से लगा वो लॉकडाउन और शादी के शुभ मुहूर्तों का यूं गुम हो जाना। हर कोई अनजान था कि कोविड सिर्फ एक बीमारी नहीं, एक महामारी का नाम था। एक एक छोटा सा विषाणु जो चीन के वुहान शहर से निकला था। क्या अपने और क्या दुनिया वाले, इसने सबको झकझोर दिया। इससे पहले क्या चल रहा था इस दुनिया में? ये मिसाइल, वो बम ब्लास्ट, अत्याचार, भ्रष्टाचार। सच कहूं तो देश में राजनीति के पीछे धर्मों पर अग्नि की बौछार। चीन में नाम कोरोना था, यू एन ने दिया कोविड नाइन्टीन। इति में सिर दर्द, खांसी, बुखार और अंत तक चाहिए ब्रीदिंग मशीन। देश में रईस इसे लेकर आ रहे थे। पैदल चल भूख प्यास से व्याकुल हो सब मजदूर बहुत ही झेले जा रहे थे। वो बूढ़ी माँ का बिना चप्पल के पैदल चलते जाना, भूख प्यास से व्यथित हो वहीं सड़क किनारे छोटी बच्चियों के साथ सो जाना, कई गरीबों की जान चली जाना, कईयों को सैनिटाइजर से नहला देना। और ये सिर्फ लिखित कथन नहीं है, दृश्य थे वास्तविक जो दिल को दहला दें। भुखमरी जैसे कोरोना में भेदभाव नहीं था, खुशी थी पर दौलत का इस पर कोई प्रभाव नहीं था। इसके आने पर ही मालूम हुआ जब रईस भी इसके चपेट में आ रहे थे। सरकार से लेकर मीडिया तक सख्त कानून का प्रचार रहा। आज भी भुखमरी और ठंड से हजारों लोगों की जानें जा रही हैं। आज भी भुखमरी से हजारों लोग मर रहे हैं। क्या इस पर कभी सरकार से मीडिया तक किसी का विचार रहा? तभी इस भुखमरी पर राजनीति के पर्दे थे और आज भी महामारी कोरोना पर राजनीति के चर्चे हैं। सुना है लोग धर्म के नाम पर भी लड़ रहे थे। बिना धर्म देखे लोगों की जान बचाने में हमारे भगवान रूपी डॉक्टर भी मर रहे थे। तहे दिल से नमन है उन हजार लोगों को जो खुदा तो नहीं पर खुदा से कम भी नहीं थे। महामारी काल में वो घर से बाहर थे आम जनता की सुरक्षा में।
ऐसा नहीं था कि उनके अपने घर ही नहीं थे। हम लोगों की रक्षा करने के लिए ईश्वर और उनके भेजे गए देवदूतों को दिल के हर कोने से शुक्रिया। आज इन्हीं की कृपा से इस महामारी और विकट परिस्थिति से लड़ते हुए भली भांति निकलकर अच्छा खाना नसीब हो रहा है। ईश्वर करे ये वर्ष हम सब के लिए मंगलमय हो। Wish you a very very happy new year.